हाँ जी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्काई केमिस्ट्री क्लासेज में। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें, क्योंकि केमिस्ट्री के अंदर अपन लंबी रेस के घोड़े की तरह लंबी दौड़ लगाने वाले हैं, तो आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए चैनल को। diethyl Ether की रिएक्शंस देख रहे थे अपन, कंटिन्यू करते हैं उसको। diethyl Ether कौन सा होता है? C two H five O C two H five, इसको कहते हैं diethyl Ether, यानी ऑक्सीजन के दोनों ओर एथिल समूह जुड़े हुए हों तो उसको कहते हैं diethyl Ether. इसके सी ओ आबंध के विदलन वाली अभिक्रियाएं पढ़ रहे थे और इसमें एक देख चुके कौन सी, एच एक्स के साथ अभिक्रिया और उसके सारे एग्जाम्पल, वो बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन थी। उसके बाद है हाइड्रोलाइसिस, जल अपघटन। और diethyl Ether का जब जल अपघटन करवाते हैं तो जल अपघटन होता है तनु H two S O four की प्रेजेंस में, यानी पानी मिलाया हुआ सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में क्या होता है, जल अपघटन होता है, और ये हाई प्रेशर पर, उच्च दाब पर। तो आपको पता है जल अपघटन में जल का अणु जोड़ते हैं। अब यदि आप H इधर जोड़ देते हो, क्योंकि उसके अंदर H plus और OH माइनस होते हैं, तो OH इधर जोड़ दो। यदि ये यहाँ से बंद तोड़ते हो तो H इधर आ जाएगा और OH उधर चला जाएगा, यानी ऑक्सीजन के साथ अपने को, क्योंकि ऑक्सीजन पे नेगेटिव रहेगा तो H plus जोड़ दो, शेष पार्ट के साथ OH, ये हो जाएगा C two H five O H, C two H five O H, C two H five O H. कितने मॉलिक्यूल? दो मॉलिक्यूल, यानी क्या बन जाएगा, एथेनॉल निर्मित होता है जब diethyl Ether का जल अपघटन करवाया जाता है। जल अपघटन के बाद में, उसके बाद में अपना है अपचयन, और अपचयन जब diethyl Ether का रिडक्शन होता है, अपचयन होता है, तो अपचयन एक होता है आंशिक अपचयन, एक होता है पूर्ण अपचयन। तो ये diethyl Ether, इसका रिडक्शन करवाते हैं अपन सोडियम और द्रव अमोनिया की प्रेजेंस में, सोडियम द्रव अमोनिया की प्रेजेंस में, इनकी प्रेजेंस में जब रिडक्शन होता है तो ये दो हाइड्रोजन देता है आंशिक अपचयन। एक एच इधर जोड़ दो, अपचयन में जो बंध टूटता है, यानी कार्बन ऑक्सीजन बंध टूटना है आपको ही पता है, तो H इधर जोड़ दो, H इधर जोड़ दो, अपचयन के अंदर हाइड्रोजन, यानी टू एच जुड़ेंगे और ये बन जाएगा C two H five O H, ये इधर वाला, और दूसरा पार्ट बन जाएगा सी टू एच सिक्स, यानी ये तो बन जाएगा एथेन और ये हो जाएगा एथेनॉल। तो आंशिक अपचयन से क्या बनता है, एक एथेनॉल में कन्वर्ट हो जाता है और आधा पार्ट इसका एथेन के अंदर रूपांतरित हो जाता है। जो भी बंध तोड़ते हो H इधर भी दे दो और H इधर भी दे दो अपचयन के अंदर, यही होता है। सोडियम मेटल क्या करती है, अमोनिया के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोजन गैस विस्थापित करती है और ये बनाती है हाफ एच टू, और वो हाइड्रोजन ही यहाँ काम में आता है। ये है सोडा माइट, N A N H two को कहते हैं सोडा माइट। यानी ये जो H है इस बंध के इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन ले लेगी, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो H plus निकल गया और ये बन गया एन एच टू माइनस। इधर इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तो एन एच टू पे माइनस आ जाएगा। ये H plus निकला, इस H plus को ये सोडियम इलेक्ट्रॉन देगा, तो H plus sodium से इलेक्ट्रॉन लेकर के हाइड्रोजन गैस के रूप में निकल जाएगा और सोडियम बन जाएगा Na plus. ये Na plus, ये N H two minus, N A N H two. ये इस तरीके से रिएक्शन होती है। लेकिन जब अपचयन प्रबल अपचायक, ये तो दुर्बल अपचायक है, यदि प्रबल अपचायक लाल फास्फोरस और एच I की प्रेजेंस में होता है, ये diethyl Ether अपचयन लाल फास्फोरस और एच I की प्रेजेंस में रिडक्शन होता है, तो ये हाइड्रोजन देता है H H, यहाँ पूर्ण कंप्लीट रिडक्शन होता है, सारे बंध टूट जाते हैं। फिर H H, यानी जितने बंध तोड़ते हो उतने हाइड्रोजन दोनों तरफ बांट दो। तो देखो बीच वाला तो बन गया एच टू ओ, इधर वाला बन गया सी टू एच सिक्स, और ये भी बन गया सी टू एच सिक्स, यानी सी टू एच सिक्स बन गए दो। ये कंप्लीट रिडक्शन है, यानी सारे बंध क्या हो गए, टूट गए। इसमें क्या हो रहा था, ये ऑक्सीजन कार्बन बंध नहीं टूटा, तो इसका तो एथेनॉल बन गया और उसका एथेन बन गया, लेकिन यहाँ जो है कार्बन ऑक्सीजन बंध सारे विदलित हो गए। तो जितने बंध जहाँ से तोड़ते हो उसके दोनों तरफ एच एच निकाल लगा दो, एच एच यहाँ लगा दिया, फिर ये बंध तोड़ा तो एक एच एक इधर, एक एच इधर, तो एथेन के दो मॉलिक्यूल्स निर्मित हो जाएंगे। फोर्थ रिएक्शन देखते हैं अपन, Acetyl Chloride के साथ, Acetyl Chloride के साथ के साथ अभिक्रिया। किसके साथ अभिक्रिया? Acetyl Chloride के साथ रिएक्शन। अब Acetyl Chloride कौन सा होता है, तो ये है diethyl Ether, इसकी रिएक्शन होनी है diethyl Ether की, किसके साथ? Acetyl Chloride के साथ।
अब देखो Acetyl Chloride के साथ जब रिएक्शन होती है तो ये लोन पेयर आपको पता है ये काम करेगा, ये लुईस क्षारक की तरह बिहेव करेगा। ये कार्बन पॉजिटिव चार्ज रखता है, ये ऑक्सीजन नेगेटिव पार्शियली। तो ये ऑक्सीजन कहाँ अटैक करेगा, अपने लोन पेयर से इस कार्बन पे अटैक करेगा, इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएंगे। तो ये बन गया C two H five O C two H five, इस पे कौन सा चार्ज, प्लस, और एक लोन पेयर बच गया, दो में से एक बच गया। और फिर ये ऑक्सीजन जुड़ गया इस कार्बन से, सी सी से जुड़ रहा है, देखो सी एच थ्री ये जुड़ रहा, फिर सी से जुड़ रहा है ऑक्सीजन, ये माइनस और ये सी एल, क्योंकि इस बंध के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएंगे तो माइनस आ जाएगा, और सी से एक सी एल जुड़ रहा है। अब देखो ये नेगेटिव चार्ज यहाँ वापस पाई बॉन्ड के रूप में लौटेगा, तो ये ध्रुवीय बंध प्लस माइनस, ये क्लोराइड आयन अपना इलेक्ट्रॉन लेकर के सी एल माइनस के रूप में दफा हो जाएगा यहाँ से। क्या बना, C two H five O plus C two H five C double bond O C S three. अब इस ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज है तो ये क्या करती है, ये ऑक्सीजन इस एथिल समूह के इलेक्ट्रॉन ले लेती है, इस कार्बन ऑक्सीजन बन गई, तो क्या बन गया, minus C two H five plus, यानी ये कार्बोकेटाइन, एथिल कार्बोकेटाइन यहाँ लगा देता हूँ, चलो C two H five plus ये कार्बोकेटाइन बन गया। इधर क्या बच गया, C S three C double bond O O C two H five, तो मैं इसको यूँ लिख दूँ C S three C double bond O फिर ओ, और ओ से क्या जुड़ रहा है, सी टू एच फाइव, ये बन जाएगा। इसको कहते हैं एथिल एसीटेट, एथिल एसीटेट ये एस्टर है, C double bond O O R ये एस्टर है। अब ये एथिल जो कार्बोकेटाइन है वो इस क्लोराइड के साथ जुड़ करके C two H five C L बना लेगा, यानी एथिल क्लोराइड का निर्माण कर लेगा। ये है Acetyl Chloride के साथ रिएक्शन, और ये रिएक्शन जो है वो Z N C L two di dehydrated यानी निर्जल Z N C L two की प्रेजेंस में होती है। यह है Acetyl Chloride के साथ रिएक्शन। नेक्स्ट देखो एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन है, और diethyl Ether की एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो diethyl Ether तो अपना ये है ही। एसिटिक एनहाइड्राइड होता है C S three C double bond O फिर ओ फिर C double bond O C S three, ये समूह कहलाता है एनहाइड्राइड, और ये एसिटिक एसिड से बनता है। आगे एसिड वाले चैप्टर में बात करेंगे कैसे बनता है। इसका नाम है एसिटिक एनहाइड्राइड।
यानी जिस एसिड से बन जाते हैं जुड़ करके उसका नाम ही लिख देते हैं पहले, एसिटिक, एसिटिक एसिड से बने आगे एनहाइड्राइड लगा देते हैं। फिर वही रिएक्शन ऊपर वाले की तरह ही, ये लोन पेयर कहाँ अटैक करेगा, इस पार्शियली पॉजिटिव चार्ज कार्बन पे, तो इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो जाएंगे। क्या बन जाएगा, C two H five O positive, C two H five, ये ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आ गया, एक लोन पेयर बच जाएगा, दो में से एक दे दिया इसको। फिर सी ओ पे नेगेटिव, फिर सी एस थ्री, फिर O C double bond O C S three, यानी जो जिससे जुड़ रहा है उससे जोड़ दिया। देखो ऑक्सीजन से पॉजिटिव वाली से ये कार्बन जोड़ दिया, कार्बन से ये ऑक्सीजन जुड़ रही है उस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इसी कार्बन से एक सी एस थ्री जुड़ रहा है और इसी कार्बन से O C O C S three जुड़ रहा है। अब आपको पता है ये ऑक्सीजन अपने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ पाई बॉन्ड के रूप में, सॉरी नेगेटिव चार्ज को पाई बॉन्ड के रूप में लेकर के लौटेगी, तो ये कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड टूट जाएगा और जैसे ये टूटेगा ये बच जाएगा C two H five O positive, C two H five C double bond O, ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये इससे सी से जुड़ रहा है सी एस थ्री प्लस ये ओ पे नेगेटिव, फिर C double bond O C S three. इसको कहते हैं एसीटेट आयन, एसीटेट आयन। अब आपको पता है जब इस ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आ गया तो ये ऑक्सीजन पॉजिटिव चार्ज रखेगी नहीं, क्योंकि कार्बन से विद्युत ऋणता ज़्यादा होती है, तो दोनों एक से समूह है, किसी एक के कार्बन ऑक्सीजन बंध के इलेक्ट्रॉन ले लेती है, तो ये बन जाएगा C two H five plus, carbon पे कौन सा चार्ज आ जाएगा प्लस, और ये बच जाएगा इधर C two H five O C double bond O C S three, यानी वही ethyl acetate C S three C double bond O O C two H five. ये जो समूह है वो इस ऋणायन के साथ मिलकर के इस ऑक्सीजन के नेगेटिव से जुड़ जाते हैं और ये बन जाएगा, वो देखो क्या है C S three C double bond O O minus है और उसके साथ ये C two H five plus बन जुड़ जाएगा। तो ये और ये सेम ही है, देखो C S three C double bond O O C two H five, C S three C double bond O O C two H five, दोनों सेम है, यानी दो मॉलिक्यूल्स किसके बन जाएंगे, इसके बन जाएंगे जब अपन एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन diethyl Ether की करवाएंगे तो। और इसकी मैकेनिज्म ये पूरी आपको बता दी। अब देखो फोर्थ टाइप की रिएक्शन है diethyl Ether की शेष रिएक्शंस।
अपन सारी टाइप की रिएक्शन पढ़ चुके हैं, लोन पेयर वाली पढ़ चुके हैं, सीओ आबंध के विदलन वाली पढ़ चुके हैं। तो चौथे टाइप की रिएक्शन है निर्जली सॉरी diethyl Ether की अन्य अभिक्रियाओं के अंदर निर्जलीकरण, dehydration, यानी जल के अणु का निष्कासन। और diethyl Ether जो है उसकी वाष्प को, इसकी वाष्प को A L two O three यानी एलुमिना की सतह से जब गुजारते हैं सिक्स फिफ्टी थ्री केल्विन टेम्परेचर पर, तो ये निर्जलीकृत हो जाता है। एक एच यहाँ से, ये ऑक्सीजन और ये हाइड्रोजन, तो एच टू ओ निकल जाता है। और एच टू ओ निकलता है इसलिए इसे निर्जलीकरण के नाम से जानते हैं। और ये बन जाता है C H two double bond C H two, यानी एथीन निर्मित हो जाती है। एच और ये एच, यानी इस तरीके से O C H two C H two H, ये निकल जाते हैं। इस कार्बन की एक वैलेंसी एक इसकी खाली हो गई, एक इसकी, एक इसकी खाली हो गई, तो इनके बीच में एक डबल बॉन्ड, इनके बीच में एक डबल बॉन्ड, तीन निकले, उसको एच टू ओ के रूप में अपन ने लिख दिया। यह है निर्जलीकरण। सेकंड है सी ओ यानी Carbon monooxide के साथ रिएक्शन, Carbon monooxide के साथ अभिक्रिया। अब diethyl Ether की रिएक्शन Carbon monooxide के साथ करवाते हैं। ये diethyl Ether, इसकी रिएक्शन Carbon monooxide के साथ करवाते हैं और ये रिएक्शन होती है बी एफ थ्री तीन सौ अट्ठानवे से चार सौ तेईस केल्विन टेम्परेचर पर और पाँच सौ ए टी एम प्रेशर पर, बी एफ थ्री की प्रेजेंस में। और ये Carbon monooxide क्या होती है, यहाँ एंटर कर जाती है, चाहे इधर करवा दो चाहे इधर करवा दो, तो ये बन जाता है O C H two C H three, यानी Carbon monooxide या तो इस कार्बन ऑक्सीजन के बीच में प्रवेश करवा दो या इस कार्बन ऑक्सीजन के, बात एक ही है। तो ये बन जाता है एथिल, ये तो रहा एथिल, ये तीन कार्बन प्रोपेन और ओ एट जोड़ते हैं एस्टर के लिए क्योंकि ये एस्टर है, C double bond O O R, तो एथिल प्रोपेनोएट बन जाता है।
Carbon monooxide के साथ रिएक्शन एस्टर बनता है, बी एफ थ्री, तीन सौ अठानवे से चार सौ तेईस केल्विन टेम्परेचर, पाँच सौ ए टी एम प्रेशर पर क्या बन जाता है, एस्टर निर्मित होता है। उसके बाद है कंबस्टन थर्ड, यानी दहन, यानी diethyl Ether का जब दहन होता है, यानी इसको जलाते हैं तो क्या बनता है, तो कार्बनिक यौगिकों को अपन सामान्यतः जलाते हैं तो सी ओ टू और एच टू ओ बनता है, सी ओ टू और जल, यही बनते हैं सबके अंदर। तो अपन सीधा लिख सकते हैं, बाकी आप संतुलित इसको आसानी से कर सकते हो। अब ये Ether सामान्यतः क्या काम में आते हैं, तो Ether अस्पतालों में निश्चेतक के रूप में काम में आता है। अस्पतालों में निश्चेतक यानी बेहोश करने में काम में लिया जाता है। जब शल्य चिकित्सा में ये बेहोश करने में लोगों को काम में लिया जाता है, मरीजों को। इसके अलावा alcohol प्लस Ether का मिश्रण, alcohol और Ether का मिश्रण netelite के नाम से, netelite के नाम से पेट्रोल के स्थान पर प्रयुक्त होता है। ये इंपॉर्टेंट नाम है netelite. एक तो Ether निश्चेतक के रूप में बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है, दूसरा alcohol और Ether का मिश्रण है, alcohol प्लस Ether का मिश्रण netelite के नाम से पेट्रोल के स्थान पर इस्तेमाल किया जाता है। ये महत्वपूर्ण उपयोगों में शामिल है। तो ये था अपना Alcohol, Phenol और Ether कंप्लीट।